हेलो दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल टॉप रेंक में स्वागत है जैसा कि आप सभी लोगों को पता है वर्ल्ड की आदी से ज़्यादा पॉपुलेशन अभी लोगडाउन की वज़े से अपने घरों में है और इसी वज़े से हमारे क्लाइमेट पर काफी अच्छे चेंजेज आ रहे हैं जैसे पॉलुशन लेवल में ग्रावट, ट्रैफिक फ्री रोड और प्लेन फ्री आस्मान सो आज की हमारी वीडियो में हम बात करेंगे लोगडाउन से आ रहे हमारे क्लाइमेट चेंजेज के बारे में जब आप आस्मान की तरफ देखते होगे आपक एक्टरीज का बंद होना भी और अब बात करते हैं चाइना जहां से हैं महामारी स्टार्ट होई वहां इस लोगडाउन और एकनोमिक स्लोडाउन की वजह से एयर क्वालिटी में काफी इंप्रोमेंट हुए हैं यहाँ आप 2019 और 2020 का ग्रावट देख सकते हो कैसे लेवल में ग्रावट देखी गई है अगर हम इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया में काफी अच्छे चेंजिस देखे जा रहे हैं लॉगडाउन के बाद जैसे नदियों का साफ होना यह आप यमना नदी की तस्वीरे देख सकते हो लॉगडाउन से पहले और लॉगडाउन क पर बात का graph देख सकते हो कैसे lockdown के बाद pollution level में इतनी ग्रावट होई है इडिया में तो हवा इतनी साफ हो गई है कि जलंदर के लोग हिमाले की पहाड़ियां भी देख सकते हैं जो वहाँ से 140 किलोमेटर दूर है यहां के लोगों का यह कहना है कि यह 20-30 सालों में पहली बार हुआ है कि जलंदर से हिमाले की पहाड़िया भी देखी जा सकती है पर इन चेंजिस से हमें खुश नहीं होना चाहिए क्योंकि यह क्लाइमेट चेंजिस टेंपरेरी है जैसे ही लोगडाउन खुलेगा सब पहले की तरह हो जाएगा लास्ट में मैं बैस आप सभी लोगों से इतना कहना चाहूंगा चाहे हमारे क्लाइमेट में कितने भी अच्छे चेंजिस आए हो पर यह उन लोगों के जीवन नहीं सुधार सकता जो इस वाहरस से अपनी जान गवा चुके है अगर आपको हमारे जरिये दी गई जानकारी स समझ में आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और हमारी वीडियो अपने फ्रेंज के साथ जरूर शेयर करना तब तक के लिए अपने और अपनों का ख्याल रखें